साथियों, हमें देश की सफलता को नई गति देनी है, नई ऊंचाई देनी है। आज भारत जी ट्वेंटी देशों में फास्टेस्ट ग्रोइंग economy है। दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भारत की है। आज भारत स्मार्टफोन डेटा कंज्यूमर के मामले में दुनिया में पहले नंबर पर है। इंटरनेट यूजर्स के मामले में भारत दुनिया में दूसरे नंबर पर है। आज भारत ग्लोबल रिटेल इंडेक्स में दूसरे पायदान पर खड़ा है। भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा एनर्जी कंज्यूमर देश है। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा कंज्यूमर मार्केट भारत में है। भारत ने बीते वित्तीय वर्ष में 470 बिलियन डॉलर यानी 30 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट करके नया रिकॉर्ड बनाया है। भारत आज अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को आधुनिक बनाने के लिए जितना इन्वेस्ट कर रहा है उतना पहले कभी नहीं हुआ है। भारत का अभूतपूर्व जोर आज ईज ऑफ लिविंग पर भी है और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पर भी है। ये सारी बातें किसी भी भारतीय को गर्व से भर देगी। ये सारे प्रयास एक विश्वास जगाते हैं। भारत की ग्रोथ स्टोरी, भारत की सक्सेस स्टोरी अब इस दशक में एक नई ऊर्जा के साथ आगे बढ़ेगी। ये समय आजादी के अमृत महोत्सव का है। हम अपनी आजादी के 75 वर्ष का पर्व मना रहे हैं। आज हम जो भी करेंगे उससे नए भारत का भविष्य तय होगा, देश की दिशा तय होगी। आपने इन सामूहिक प्रयासों से हम एक सौ पैंतीस करोड़ आशा आकांक्षाओं को पूरा करेंगे। मुझे विश्वास है भारत की स्टार्टअप क्रांति इस अमृत काल की बहुत महत्वपूर्ण पहचान बनेगी।